Hello students, welcome to you all. ये बेटा सिक्स टू एट्थ आपकी वर्कशीट है, वर्कशीट नंबर सिक्सटी टू, पंद्रह सितंबर की, ठीक है। यहाँ पर अपना नाम लिख लेना है और यहाँ पर कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। अब वर्कशीट को बेटा ध्यान से पढ़ें और लास्ट तक देखें। कई बच्चे सीधा एंड पॉइंट पे पहुँच जाते हैं, तो आप पहले ये समझें कि इसमें क्या लिखा हुआ है, क्या बोला हुआ है, ठीक है। तो देखें, लद्दाख, लद्दाख कहाँ है बेटा? यहाँ जम्मू और कश्मीर में, ठीक है। लद्दाख अब केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है। जम्मू कश्मीर के पूर्वी हिस्से में पहाड़ियों में बसा एक ठंडा रेगिस्तान इलाका है, ठीक है। यह इलाका हर वर्ष काफ़ी लंबे समय तक बर्फ़ से ढका रहता है। समझ में आया? ये रेगिस्तान है बेटा लद्दाख का एरिया जो यहाँ पे, ये पूर्व में है, ठीक है, और ये बर्फ़ से ढका रहता है काफ़ी लंबे समय तक पूरे साल में, ठीक है। इस क्षेत्र को में बहुत कम ही पेड़ हैं। देखो बर्फ़ पड़ी रहती है तो पेड़ कम ही होंगे ना। पीने के पानी के लिए लोग गर्मी के महीनों में पिघलने वाली बर्फ़ पर निर्भर करते हैं, ठीक है। जो गर्मी में बर्फ़ पिघलती है वही पीने का पानी होता है यहाँ के लोगों का। यहाँ के लोग एक खास किस्म की भेड़ पालते हैं जिसे पश्मीना ऊन मिल, मिलता है। पश्मीना ऊन के शॉल आपने देखे होंगे ना कि ये पश्मीना के हैं, काफ़ी महँगे हैं, तो वो पश्मीना शॉल, पश्मीना ऊन मिलती है भेड़ से। वो कहाँ पे रह, रहते हैं? लद्दाख में पालते हैं, ठीक है। यह ऊन कीमती है इसलिए पश्मीना शॉल बड़ी महँगी होती है। लद्दाख के लोग बड़ी सावधानी से इस ऊन को इकट्ठा करके कश्मीर के व्यापारियों को बेच देते हैं, ठीक है। मुख्यतः कश्मीर में ही पश्मीना शॉल बुनी जाती हैं। यहाँ के लोग दूध से बने पदार्थ जैसे मक्खन, चीज़, खास तरह का छेना होता है और मांस खाते हैं, ठीक है। हर एक परिवार के पास कुछ गायें, बकरी या और याक होते हैं। आपने देखा होगा बर्फ़ में याक चलते हैं, ठीक है। तो ये आपने लद्दाख के बारे में जानकारी इकट्ठी की कि लद्दाख के में क्या क्या है, ठीक है। अब हम केरल प्रदेश के बारे में पढ़ते हैं। सबसे ज़्यादा शिक्षित जो एरिया है अपने पूरे देश में वो केरल में है, ठीक है ना। यहाँ पे महिलाएं की संख्या भी काफ़ी ज़्यादा है पुरुषों की अपेक्षा, ठीक है। केरल भारत के दक्षिण पश्चिम कोने में बसा हुआ राज्य है, ठीक है। देख लिए ये राज्य केरल, ठीक है, ये एक दक्षिण पश्चिम में है भारत के। यह एक तरह समुद्र से घिरा हुआ है और दूसरी तरफ पहाड़ियों से, ठीक है। यहाँ ते देखो अरब सागर है और दूसरी तरफ पहाड़ी है, ठीक है। इन पहाड़ियों पर विविध प्रकार के मसाले जैसे काली मिर्च, लौंग, इलायची आदि उगाए जाते हैं। इन मसालों के कारण यह क्षेत्र व्यापारियों के लिए बहुत आकर्षक बना हुआ है, ठीक है। व्यापारी आते हैं यहाँ से मसाला का व्यापार करते हैं, तो व्यापारियों का आकर्षक का केंद्र है केरल शुरुआत से ही, ठीक है।
ऐसा माना जाता है कि ईसा मसीह के धर्मदूत संत थॉमस लगभग 2000 साल पहले यहाँ आए। भारत में ईसाई धर्म लाने का श्रेय उन्हीं को जाता है, ठीक है। अरब से कई व्यापारी यहाँ बस गए हैं। इन इब्न बतूता ने, जो करीब 700 साल पहले यहाँ आए, अपनी यात्रा का वृत्तांत में मुसलमानों के जीवन का विवरण देते हुए लिखा है कि मुसलमान समुदाय की यहाँ बड़ी इज्जत थी, ठीक है। वास्को डी गामा भारत में, वास्को डी गामा वास्को डी गामा ने समुद्र के रास्ते सबसे पहले भारत की खोज की थी ना, वो यहाँ यहीं पे आए थे सबसे पहले केरल में, ठीक है। तो जो वास्को डी गामा पानी के जहाज से यहाँ पहुँचे तो वास्को पुर्तगालियों ने यूरोप से भारत तक समुद्र का रास्ता बना लिया। तो वो यहाँ से अरब सागर से होते हुए यहाँ केरल पे पहुँचे थे। तो यहाँ पर पुर्तगालियों ने भी अपना अधिकार जमा लिया, ठीक है। तो आपको पता है भारत में सभी धर्मों के लोग रहते हैं, तो ऐसे ऐसे करके पहुँच गए थे। अब आपने कुछ प्रश्नों के उत्तर देने हैं, ठीक है। सबसे पहले फ़र्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राजनीतिक मानचित्र में अपने गृह राज्य को खोजिए। तो आपका गृह राज्य, गृह कौन सा होता है जिसमें आप रहते हो, तो आपका गृह राज्य कौन सा है? दिल्ली। तो इसमें दिल्ली कहाँ है बेटा? ये जस्ट सेकेंड, देखो ये ये आपका हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, और हरियाणा के लगते ही ये डॉट देख रहे हो ना, ये डॉट यहाँ पे, तो ये आपका दिल्ली है। तो यहाँ पे आपने कलर कर देना है कि ये हमारा गृह राज्य दिल्ली है, ठीक है। समझ में आ गया सभी को यहाँ पे, ठीक है। आपने एक मैप ले लेना है, पॉलिटिकल मैप, ठीक है, दुकान से खरीद लेना है, एक रुपये का ही मिलता है, ज़्यादा महंगा नहीं मिलता। तो आपने ये अपनी कॉपी में लगा देना है और यहाँ पे फिल कर देना है कि ये हमारा गृह राज्य दिल्ली है, ठीक है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखें, अपने गृह राज्य के विषय में कुछ रोचक जानकारी एकत्रित करके लिखिए। तो आपका जो गृह राज्य है वो आपको पता है दिल्ली है, तो आपने आप आपके पास नॉलेज है, सभी बच्चे सिक्स में पहुँच जाते हैं तो आपके पास नॉलेज हो जाती है ना। देखो आप लिखोगे कि हमारा गृह राज्य दिल्ली है, यह भारत की राजधानी है, ठीक है। दिल्ली में अनेक ऐतिहासिक इमारतें हैं, जैसे लाल किला, लाल किले पर प्रधानमंत्री पंद्रह अगस्त को झंडा फहराते हैं। यहाँ पर कुतुब मीनार है, ठीक है, जिसे कुतुबुद्दीन ऐबक ने बना बनवाया था। यहाँ पे लोटस टेम्पल है, ठीक है। और और क्या क्या है, यहाँ इंडिया गेट है, ठीक है, इंडिया गेट है, राजपथ पर यहाँ पर छब्बीस जनवरी को परेड होती है, ठीक है। तो और भी आपके पास बहुत सारी जानकारी होगी तो वो आपने सभी नोट कर देनी है अपने वर्डिंग में, ठीक है। जब आप अपने शब्दों में लिखते हो तो उसके और भी ज़्यादा मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। और आपने आपकी क्रिएटिविटी भी बढ़ती है, आपकी सोचने समझने की क्षमता भी बढ़ती है। तो आपने ऐसे इकट्ठी करके जानकारी लिख देनी है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, भारत में विविध विविधता में एकता वाला देश है, वर्णन कीजिए। देखो भारत में विविधता क्या होती है, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें। एकता क्या होती है, यूनियन। तो आप कैसे कह सकते हैं भारत में विभिन्नता वाला देश है? देखो भारत में अनेक भाषाएँ बोली जाती हैं, हिंदी, उर्दू, पंजाबी, हरियाणवी, ठीक है, अंग्रेजी वगैरह, मलयालम, कन्नड़, तो बाईस भाषाएँ मान्यता प्राप्त है ना। तो अनेक भाषाएँ बोली जाती हैं, फिर भी हमारे देश में एकता है, सभी भारतीय हैं, ठीक है। वेशभूषा अलग है, खान पान अलग है, ठीक है, रहन सहन अलग है। तो भारत में अनेक विविधताएँ हैं, पर फिर भी हम अपने अपने भारत देश के लिए सभी काम कर रहे हैं, सभी अपने देश के लिए ही जी रहे हैं, ठीक है। तो सभी में विभिन्नता में एकता है। तो आपने ऐसे वर्कशीट सोल्व कर लेनी है, सभी बच्चे ध्यान से करेंगे, ठीक है बेटा, thank you.